Hello everyone, welcome back to your own channel Treasure of Knowledge. Students, आज इस वीडियो में आपको एमपी बोर्ड टर्मिनल एग्जाम से रिलेटेड महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराने वाला हूं कि हमारे जो टर्मिनल एग्जाम है, आखिर टर्मिनल एग्जाम कब से स्टार्ट होंगे, कितना परसेंट सिलेबस हमारे टर्मिनल एग्जाम्स में आएगा और रिड्यूस्ड चैप्टर्स आएंगे या नहीं। जो चैप्टर्स को रिड्यूस कर दिया गया है क्या वो टर्मिनल एग्जाम में पूछे जाएंगे या फिर नहीं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि स्टूडेंट्स के माइंड में चल रहा होगा, क्या हमें एग्ज़ाम देना ज़रूरी है या नहीं। तो आज इस वीडियो में आपके सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट देखिए, सबसे पहले जान लेते हैं हम रिड्यूस चैप्टर के बारे में, उन चैप्टर्स के बारे में जिनको रिड्यूस कर दिया गया है, मतलब जो हमारे डिलीटेड चैप्टर्स हैं क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के। सबसे पहले मैं आपको डिलीटेड चैप्टर्स के बारे में बता देता हूं, जिनको आप नोट करते जाइएगा, या फिर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, या मैं ये पूरी जो पीडीएफ है इसको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से जाकर आप अपने डिलीटेड चैप्टर्स को देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग करते हैं क्लास ट्वेल्थ से। हम जानते हैं डिलीटेड लेसन्स के बारे में। तो आप स्टार्टिंग में यहाँ पर हेडिंग देख लीजिए, ये डिलीटेड लेसन इंग्लिश सेशन 2022 और 23 क्लास ट्वेल्थ, मतलब कि ये जो सत्र चल रहा है आपका 2022 और 2023 का सत्र है और क्लास आपकी ये ट्वेल्थ है, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास है, सब्जेक्ट आपका इंग्लिश है। तो मैं इंग्लिश के बारे में आपको बता रहा हूँ पहले, ठीक है। ये तो आपने कंफर्म कर लिया है ना, आपकी क्लास ट्वेल्थ है, सब्जेक्ट इंग्लिश है और ये जो आपका सेशन चल रहा है 2022 और 2023 है। अब चैप्टर्स को देख लीजिए जो आपके रिड्यूस्ड हैं, डिलीटेड हैं, जो हमारे इस सत्र में नहीं पूछे जाएंगे। तो देखिए हमारी जो टू बुक्स हैं, पहली वाली बुक का नेम है फ्लेमिंगो। इस फ्लेमिंगो के पोइट्री के जो सेक्शन है, पोइट्री के सेक्शन से एक हमारा जो पोम है इसको हटा दिया गया है इस साल के लिए, an elementary school classroom in a slum. ये जो हमारा चैप्टर है ये हमारा चैप्टर नंबर टू है। जब आप बुक को ओपन करेंगे तो आप अपनी बुक को ओपन कर सकते हैं, बुक को ओपन कीजिए, फ्लेमिंगो बुक ओपन करना है, उसमें से पोएट्री में आपको देखना है an elementary school classroom in a slum, chapter number two है। तो इसको आपको कट कर लेना है, मतलब कि इसकी आपको स्टडी नहीं करना है, ये हमारे एग्जाम में नहीं आएगा। अभी मैं आपको टर्मिनल के बारे में बताता हूँ, मैं एनुअल एग्जाम के बारे में भी आपको बताऊंगा। तो पहले तो आप चैप्टर को देख लीजिए, ठीक है। ये हमारा सेकंड चैप्टर है पोएट्री का। इसके बाद हम विस्तार पे आ जाते हैं। प्रोज से कोई भी चैप्टर नहीं हटा है फ्लेमिंगो की। अब आते हैं विस्तार से, इसकी जो सेकंड बुक है इसमें देख लीजिए आपका शुड विजार्ड हिट मम्मी और Ivan tries on O level, ये चैप्टर हमारा डिलीटेड है, ठीक है। तो ओनली थ्री चैप्टर्स को हटाया गया है। तो पोएट्री का हमारा an elementary school classroom in a slum और विस्तार से हमारा शुड विजार्ड हिट मम्मी और Ivan tries on O level, ये क्लास ट्वेल्थ था, ठीक है। अब आ जाइए क्लास एलेवंथ के बारे में। तो एलेवंथ के स्टूडेंट्स देख लीजिए, आपके भी चैप्टर्स को रिड्यूस कर दिए गए हैं।
हॉर्नबिल की जो बुक है इसमें से प्रोज सेक्शन में से आपका लैंडस्केप ऑफ द सोल ये हट गया। The ailing planet on green movements role ये रिड्यूस्ड है और द ब्राउनिंग वर्जन ये रिड्यूस्ड है। स्नैपशॉट से हमारा Ranga's marriage, Albert Einstein at school and the Ghat of the only world, ठीक है। तो ये हमारे रिड्यूस चैप्टर से स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। आ जाते हैं क्लास टेंथ। क्लास टेंथ में आपकी जो पहली वाली बुक है फर्स्ट फ्लाइट, इसका hundred dresses one, hundred dresses two दोनों ही चैप्टर्स रिड्यूस हो चुके हैं। पोएट्री से एनिमल्स पोएम हट गई है। फुटप्रिंट्स विदाउट फीट से हमारा दी हैक ड्राइवर ये हट गया है। ये स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो आप ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्लास नाइन्थ में। तो नाइन्थ में देखिए आपकी जो बीहाइव है, प्रो सेक्शन से आपका packing, the bond of love, poetry section से आपका the duck in the kangaroo और द स्नेक ट्राइंग ये रिड्यूस है, और मूवमेंट से हमारी वेथरिंग द स्टॉर्म इन सेमा, तो ये हमारे चैप्टर रिड्यूज है, ठीक है। ये तो हो गए हमारे रिड्यूस चैप्टर, ठीक है। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये चैप्टर्स रिड्यूस्ड हैं ये हमारे टर्मिनल एग्जाम में आएंगे कि नहीं आएंगे। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा नो। जी हाँ स्टूडेंट्स, क्योंकि ये जो चैप्टर्स है इनको सिलेबस से ही रिड्यूस कर दिया गया है, तो ये हमारे terminal, half yearly, pre board और एनुअल किसी भी एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। जी हाँ, एक बार फिर से सुन लीजिए, ये जो डिलीटेड है, क्योंकि मतलब ही डिलीट का यही है, रिड्यूस होने का मतलब ही यही है कि इस पाठ्यक्रम को कम कर दिया गया है और आपके परीक्षा में ये नहीं आएंगे, इनको छोड़कर बाकी सिलेबस से आपका पेपर प्रिपेयर होगा, पेपर तैयार होगा, उसमें से आपका क्वेश्चंस आएंगे, ये चैप्टर्स ही नहीं आएंगे, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया, ये चैप्टर्स की लिस्ट मैंने आपको बता दी है। तो एक सवाल का जवाब आपको मैंने यहाँ पर बता दिया है। अब बात करते हैं कि कितना परसेंट सिलेबस आएगा। देखो स्टूडेंट्स, रिड्यूस चैप्टर्स होने के बाद आपका जो सिलेबस आएगा वो अबाउट फोर्टी परसेंट सिलेबस आएगा। जी हाँ, लगभग फोर्टी परसेंट सिलेबस आपका टर्मिनल एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपका जो टोटल चैप्टर्स हैं उनमें से फोर्टी परसेंट सिलेबस आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि भाई टर्मिनल एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होंगे। जी हाँ, व्हेन, तो आपके जो एग्ज़ाम है वो कब कंडक्ट कराए जाएंगे, तो उसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए, ये तो कंफर्म है कि आपके जो एग्ज़ाम होना है वो नेक्स्ट मंथ में ही होना है, सितंबर में आपके एग्ज़ाम होना है, लेकिन डेट क्या है तो मैं आपको एक्सपेक्ट डेट बता देता हूँ कि आपके जो सितंबर में एग्ज़ाम होंगे तो एक्सपेक्ट डेट हमारी या तो नाइनटीन हो सकती है, नाइनटीन सितंबर से, या फिर आपके बारह से भी स्टार्ट हो सकते हैं, सेकेंड वीक से भी आपके स्टार्ट हो सकते हैं या थर्ड वीक से भी स्टार्ट हो सकते हैं, या फिर मैं आपसे कहूँ कि पंद्रह तारीख के बाद कभी भी आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकते हैं। अगर बारह तो जल्दी हो जाएगा, पंद्रह के बाद से आपके एग्ज़ाम कभी भी स्टार्ट हो सकते हैं, मतलब कि मिड सितंबर के बाद से आपके जो टर्मिनल एग्ज़ाम है वो कभी भी लिए जा सकते हैं। जी हाँ, इसका भी टाइम टेबल जल्द ही जारी होने वाला है। जैसे ही टाइम टेबल आएगा मैं आपको इसकी जानकारी हमारे चैनल के ज़रिए से प्रोवाइड करा दूंगा। तो आप अपनी तैयारी रखिए, पंद्रह के बाद से कभी भी आपकी परीक्षा स्टार्ट हो सकती है टर्मिनल एग्ज़ाम की, ठीक है।
अब सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि सर सब कुछ ठीक है, हमें पता चल गया है कि एग्ज़ाम कब से स्टार्ट हो सकते हैं, कितना परसेंट सिलेबस आएगा, रिड्यूस चैप्टर्स कौन से हैं, सारी बातें क्लियर हो गई, लेकिन अब हमें ये बताइए कि एग्ज़ाम देना ज़रूरी है या नहीं। चलिए जान लेते हैं कि भाई एग्ज़ाम देना ज़रूरी है या फिर नहीं। तो भाई मेरा आंसर होगा एग्ज़ाम देना ज़रूरी है। जी हाँ, एग्ज़ाम देना बहुत ही ज़रूरी है। आप सभी को एग्ज़ाम देना है, चाहे आप नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट्स हों या नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक किसी भी क्लास के स्टूडेंट्स हो, टेंथ एलेवेंथ किसी भी क्लास के स्टूडेंट्स हो, आपको एग्ज़ाम देना कंपलसरी है। आप सभी को एग्ज़ाम देना है। अब क्यों देना है ये भी जान लीजिए। देखिए नाइन्थ और एलेवेंथ वाले समझ ले पहले, नाइन्थ और एलेवेंथ वाले आपको पता होना चाहिए कि आपके टर्मिनल हाफ ईयरली एग्ज़ाम के मार्क्स आपके एनुअल एग्ज़ाम में इंक्लूड किए जाते हैं। आपका जो फाइनल रिज़ल्ट तैयार किया जाता है उस फाइनल रिज़ल्ट में आपके नाइन्थ और एलेवेंथ के मार्क्स भी इंक्लूड होते हैं, उनको भी जोड़ा जाता है, तब जाकर आपका फाइनल रिज़ल्ट तैयार होता है। ये चीज़ आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। इसलिए नाइन्थ और एलेवेंथ को तो एग्ज़ाम हंड्रेड परसेंट देना ही है, ठीक है। अब सवाल होता है कि भाई क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ वालों को भी एग्ज़ाम देना ज़रूरी है कि नहीं है। देखिए सबसे पहली बात तो ये जो आपके एग्ज़ाम होते हैं, इस एग्ज़ाम से आपको पता चलता है कि आपकी जो स्टडी है उसका लेवल कितना है, कितना परसेंट आपकी जो स्टडी चल रही है, कितना करेक्ट कर रहे हैं, कितना इनकरेक्ट कर रहे हैं। मतलब कि आप अपना इंट्रोस्पेक्ट कर पाते हैं, अपना आंकलन कर पाते हैं, ठीक है, इन एग्ज़ाम के माध्यम से। पहली बात। दूसरी बात ये है कि आपके जो प्रोजेक्ट वर्क होगा, जो प्रोजेक्ट फाइल बनेगी, उस प्रोजेक्ट फाइल के आपके जो ट्वेंटी मार्क्स मिलेंगे। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं तो इंग्लिश में आपको ट्वेंटी मार्क्स प्रोजेक्ट फाइल के मिलेंगे, प्रोजेक्ट वर्क के मिलेंगे। तो उस प्रोजेक्ट वर्क में इस ट्वेंटी मार्क्स में कुछ मार्क्स आपके इन एग्ज़ाम्स के भी टीचर इंक्लूड करेगा। जी हाँ, आपके जो ट्वेंटी मार्क्स रहेंगे प्रोजेक्ट वर्क के, प्रोजेक्ट फाइल भी आपसे बनवाई जाएगी, उसमें आपकी नोटबुक कंप्लीट है और आपका जो टर्मिनल का परफॉर्मेंस है, इन सभी को देखते हुए ट्वेंटी मार्क्स जोड़े जाएंगे। मतलब कि कुछ मार्क्स, मतलब हम कह सकते हैं फोर या फाइव मार्क्स आपके टीचर यहाँ से टर्मिनल से लेगा और कुछ आपके हाफ ईयरली से लेगा, उसके बाद प्रोजेक्ट फाइल, ये सारा ऐसा करके आपके ट्वेंटी मार्क्स बनेंगे। तो ये डिपेंड करता है टीचर के ऊपर। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि ये जो ट्वेंटी मार्क्स हैं वो आपका जो सब्जेक्ट टीचर है वो आपका परफॉर्मेंस देखेगा और टर्मिनल का भी स्कोर देखेगा, उसके बेस पर कुछ मार्क्स वो आपके इंक्लूड कर देगा। इसलिए आपको एग्ज़ाम देना ज़रूरी है, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि एग्ज़ाम देने से आपको स्टडी का पता चलता है, आपको टाइम मैनेजमेंट होता है, कितने टाइम में आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता चलती हैं। बहुत कुछ हेल्प आपको टर्मिनल एग्जाम से मिलती है और कुछ क्वेश्चंस भी आपके एनुअल एग्जाम में टर्मिनल एग्जाम से ही लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी है। I hope आपका सारा जो कन्फ्यूज़न था वो दूर हो गया होगा। टर्मिनल एग्जाम को लेकर आप बिल्कुल भी कन्फ्यूज़ नहीं होंगे। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप विदाउट हेजिटेशन कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं।
और दूसरी बात, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पर मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, या इसके अलावा जो भी पीडीएफ आपको चाहिए वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, सभी फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.